ठीक है। ये मेरे डेस्कटॉप पे स्टैट प्रो का आइकन है, डबल क्लिक करके मैंने इसको ऑन किया। ये डे फर्स्ट और ट्राई दो फाइलों पे हमने काम किया था। आज न्यू प्रोजेक्ट करते हैं और स्पेस जैसे कि मैंने बताया था कि स्पेस ही सिलेक्ट करना है और आज डे टू डाल देते हैं हम, डे टू। फाइल लोकेशन वहीं पर हमारी सेव है डेस्कटॉप पे। Unit metre, kilo newton, next. फिर मैंने कहा था कि इन सारे ऑप्शन में से ऐड बीम पर क्लिक करने के बाद ये सारी चीज़ें हम उसके अंदर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं ऐड बीम पे क्लिक करके यहाँ फिनिश करता हूँ और जो हमारा कर्सर है अभी रेडी है बीम बनाने के लिए, तो मैं स्कैप बटन या फिर दूसरा तरीका क्या है कि मैं यहाँ पे आप देख सकते हो दो कर्सर हैं, एक कर्सर पे नोड है, एक कर्सर बिना नोड का है। तो बिना नोड वाले पे क्लिक करूंगा तो नॉर्मल कर्सर आ जाएगा हमारा। अब मैं कहीं भी क्लिक करूंगा कुछ नहीं होगा। तो मैं दो तरीके आपको बता चुका था, एक तो ग्रिड का तरीका था, ठीक है, ग्रिड को एडिट करना था, कोई भी डाउट हो तो ग्रिड में से कुछ पूछ सकता है कोई भी। और दूसरा तरीका था कि ग्रिड को क्लोज करने के बाद यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स डालने थे और यहाँ पे नोड नंबर डालने थे, ठीक है।
सर
हाँ
सर ग्रिड में एक प्रॉब्लम आ रही थी कि हम गैपिंग 0.2 की रख रहे थे तो पॉइंट मतलब बहुत एक्सप्लेन में बहुत ज्यादा ही वो छोटा हो जा रहा था, तो 6.6 के बाद सीधे सेवन, 7.6 ऐसे करके कुछ स्टार्ट हो जा रहा था, बीच के सर दिखा नहीं रहा था वो।
हम्म हाँ चलो मैं यहाँ एडिट करता हूँ। आपने डाला था एक्स में 0.2 है ना,
यस यस सर।
अब 0.2 और नंबर ब्लॉक, नंबर ऑफ ब्लॉक 10 है तो ये कितना हो जाएगा, ये 2 मीटर हो जाएगा। अब इसको जूम करके देखता हूँ, बीच के स्क्रॉल बटन को दबा दोगे तो इसे ऊपर नीचे कर सकते हो, और यहाँ पे क्यूब जो है फर्स्ट क्यूब पे क्लिक करोगे तो सीधी हो जाएगी। थोड़ा सा इसको जूम करना पड़ेगा हमें। अब यहाँ पे देखते हैं 0, 0.2, 0.4, 6, 8, 1, 1.2, 1.4, 1.6, 1.8, 1.2 हो गया। इसमें तो सही आ रहा है, ठीक है। अगर कोई और दोबारा दिक्कत हो मेरे को स्क्रीनशॉट भेज देना, मैं उसे करा दूंगा, ठीक ठीक है। तो ग्रिड वाले सिस्टम को हम क्लोज करते हैं।
सर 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 मैंने आपको बताया था कि ग्रिड अपने आप जूम होते जा रहा है, तो उसका क्या?
हाँ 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 वो जो प्रॉब्लम है ना वो आपके सिस्टम की प्रॉब्लम है, क्योंकि इसमें कुछ ऐसी सेटिंग नहीं है, कोई की दबा रह गया होगा, कभी कभी रहता है, या माउस की दिक्कत होगी। आपको एक बार स्कैप बटन दबा के देखना अभी भी हो रहा हो, या वो आगे दोबारा दोबारा हो रहा है, हर बार हो रहा है, फिर देखते हैं उसको। स्टैट प्रो बंद करने के बाद दोबारा उसे ओपन करते हो, अगर दोबारा ये प्रॉब्लम आती है तो बताना।
यस सर, मैंने कल भी किया था और फिर आज दोबारा खोला तो ये बार बार यही हो जा रहा है।
यही हो रहा है, स्कैप बटन दबा के देखना एक बार।
ठीक है, और नहीं होता फिर भी तो क्लास के बाद, इस क्लास के बाद वही एनी डेस्कटॉप के सॉफ्टवेयर से तुम्हारे पीसी में को मैं कंट्रोल करके चेक कर लूँगा। ठीक है, अब आगे क्लास करते हैं। तो दो ऑप्शन ग्रिड और क्या कहते हैं कोऑर्डिनेट सिस्टम। अब दो ऑप्शन और बचे हैं किसी भी बीम कॉलम को बनाने के लिए, कोई भी स्ट्रक्चर बनाने के लिए। एक है एडिटर, जो मैंने कहा है आपको लास्ट में बताऊंगा। एडिटर यानी कि प्रोग्रामिंग के थ्रू, कमांड के थ्रू, जिसमें आपको माउस की कम ज़रूरत होती है, कीबोर्ड की ज़्यादा ज़रूरत होती है। टाइप करके केवल आप बना सकते हो चीज़ों को। ये जो एडिटर है ना, स्टैड एडिटर, ये कहीं भी किसी भी इंस्टीट्यूट में आप सोलह हज़ार सत्रह हज़ार फीस दे लो, आपको ये वाली चीज़ नहीं बताएंगे। और ये बहुत एडवांस चीज़ है, बड़े बड़े जो बिल्डिंग है स्ट्रक्चर है उनमें कोई प्रॉब्लम आती है, एरर आता है, तो उसको बहुत जल्दी से आप एरर को रिजॉल्व कर सकते हो इस, अगर आपको एडिटर आता है। ठीक है, ये मैं लास्ट में बताऊंगा क्योंकि थोड़ा बोरिंग है, इसलिए मैं इसे अभी नहीं बता रहा हूँ। थोड़ा आप स्टैड प्रो को समझ जाओ, तब उसके बाद एडिटर हम स्टार्ट करेंगे। तो तीन ऑप्शन, तीन तरीके हो गए, ग्रिड, कोऑर्डिनेट्स, एडिटर जो मैं बाद में बताऊंगा। और जो थर्ड ऑप्शन है वो है ट्रांसलेट रिपीटर। सबसे ज़्यादा यही यूज़ होता है सारे स्ट्रक्चर बनाने को। जब आप इसको यूज़ करना सीख जाओगे तो आप ग्रिड और कोऑर्डिनेट सिस्टम आपको यूज़ नहीं करना है। हो सकता है स्टार्टिंग में किसी को लगे थोड़ा टफ सा है, लेकिन आपको बनाना इसी से है सारी चीज़ें, ठीक है, क्योंकि हर जगह हर स्ट्रक्चर को, किसी भी शेप का स्ट्रक्चर बनाना है, आपको इसी का यूज़ होगा। तो इसका नाम है ट्रांसलेट रिपीटर। इसका आइकन मैं दिखा देता हूँ आपको जूम करके थोड़ा सा। इसका है ये आपका आइकन ट्रांसलेट रिपीटर, ठीक है। इसकी एक कंडीशन है, इससे आप किसी भी टाइप का स्ट्रक्चर बना सकते हो, टू डी थ्री डी किसी भी शेप का, बट एक जॉइंट इसको चाहिए, मतलब स्ट्रक्चर स्टार्ट करने से पहले एक नोड चाहिए, ठीक है। अब नोड बनाने का तरीका क्या है, दो तरीके हैं नोड बनाने के भी, तीन तरीके हैं। या तो आप ग्रिड के जीरो जीरो पे क्लिक करके एस्केप बटन दबा दो तो एक जॉइंट बन जाएगा, या आप यहाँ कोऑर्डिनेट्स में जीरो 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 डाल दो तो एक जॉइंट बन जाएगा, या फिर एडिटर की हेल्प से बना सकते हो। तो इस टूल की कंडीशन क्या है कि कोई भी स्ट्रक्चर बनाने के लिए इसको सबसे पहले क्या चाहिए, एक जॉइंट चाहिए, ठीक है। तो मैं एक जॉइंट बनाता हूँ पहले, फिर इस टूल को हम सीखेंगे। तो मैं ग्रिड ऑन करता हूँ और ग्रिड ऑन करते ही मेरा जो कर्सर है वो ऑटोमेटिक बीम बनाने के लिए रेडी हो गया, ठीक है, देख रहे हो आप। और मैं जैसी ग्रिड ऑफ करूंगा ये ऑन सही हो जाएगा कर्सर। फिर ग्रिड ऑन किया, जीरो पे क्लिक किया, ग्रिड को ऑफ कर दिया, तो यहाँ पे हमें एक जॉइंट मिल जाएगा। अगर जॉइंट नहीं दिखाई दे रहा है तो इस वाले आइकन पे हम क्लिक करते हैं, जो अभी स्ट्रक्चर होता है वो सेंटर में आ जाता है। ये आ गया, देखो ये रहा आपका जॉइंट, ये रहा। अब मेरे को कोई भी एक बताए जल्दी से कि इस जॉइंट को सिलेक्ट करने के लिए मुझे क्या करना होगा।
सर वहाँ पे एरो नोड वाला सेलेक्ट करना पड़ेगा।
सर नोड वाले
नोड वाला कर्सर सेलेक्ट करना होगा, तो मैं नोड वाला कर्सर सेलेक्ट कर लेता हूँ, इसको सेलेक्ट करता हूँ तो ये रेड कलर का हो जाता है, ठीक है।
यस सर।
अब मैं उस वाले आइकन पे क्लिक करता हूँ जो टूल मैं आपको बता रहा था, जो हर जगह यूज होगा, उस पर मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पे, तो ये आ जाता है। इसको उठा के थोड़ा ऊपर रखता हूँ, उसकी एक चीज को समझेंगे, ठीक है। यहाँ पे डायग्राम भी दिया हुआ है समझाने के लिए, लेकिन फिर भी हम समझते हैं। सबसे पहले मैं बनाना क्या चाहता हूँ उसको समझते हैं। मैं एक बीम बनाना चाहता हूँ पाँच मीटर का, इस वाले टूल की हेल्प से, node number one, node number two. और नोड नंबर वन तो हमारे पास पहले से है जो हमने सेलेक्ट किया हुआ है, और इस बीम की जो डायरेक्शन है वो है एक्स और स्पेसिंग है पाँच मीटर। ये डाटा हमारे को पता है, ठीक है। अब देखो इस टूल की हेल्प से कैसे बनाएंगे। नोड हमने सेलेक्ट कर लिया, डायरेक्शन कौन सी डायरेक्शन में है बीम, एक्स में, तो मैं क्या सेलेक्ट करूंगा यहाँ पे, एक्स। यहाँ पे तीन डायरेक्शन दी हुई है, यहाँ पे सेलेक्ट कर लूंगा मैं एक्स, ठीक है। एक्स को सिलेक्ट करने के बाद अब यहाँ दो ऑप्शन आते हैं, सारे ऑप्शन को समझना है इसमें एक एक। इसमें फिर ऑप्शन आता है number of steps. Number of steps का मतलब है कि कितने स्टेप, कितने नोड और बनाना चाहते हो। तो इस एक नोड तो है हमारे पास, और पांच मीटर बीम बनाने के लिए एक नोड और चाहिए, तो स्टेप कितने होंगे, वन। यहाँ पे एक और नोड बन जाएगा। नोड नंबर वन पहले से है, नोड नंबर टू हमें बनाना है, तो इसलिए स्टेप वन। फिर पूछ रहा है डिफॉल्ट स्पेसिंग कितनी होगी, तो पाँच मीटर है, डिफॉल्ट पाँच मीटर है, यहाँ पे चेंज भी कर सकते हो पाँच, ठीक है। इसको अभी नहीं समझेंगे, अभी इसको दूसरे टॉपिक में समझेंगे, दूसरे स्ट्रक्चर को बनाएंगे तब इनको भी दूसरे स्ट्रक्चर में समझेंगे। एक टॉपिक समझ लेते हैं ये वाला लिंक स्टेप। लिंक स्टेप अगर मैं नहीं करता हूँ, केवल अब ओके कर देता हूँ। मैंने क्या क्या सिलेक्ट किया, मैंने सिलेक्ट किया X direction, number of step one और फाइव स्पेसिंग। अब मैं बस ओके करता हूँ, देखो क्या होता है। ये सब रफ कर देता हूँ, फिर ओके करता हूँ, क्या होता है। ओके, तो आप देख रहे हो कि एक जॉइंट जो पहले से था वो ये रहा, और पांच मीटर दूरी पे एक और जॉइंट बन गया है, ये रहा। बट ये टेढ़ा इसलिए दिखाई दे रहा है क्योंकि एक्स डायरेक्शन ये है, आइसोमेट्रिक व्यू है। इसको सही करने के लिए हमें फर्स्ट क्यूब पे क्लिक करना पड़ेगा। ये आ गया। अब इन सबको हम रफ कर देते हैं। अब आप देख सकते हो कि फर्स्ट नोड ये रहा आपका और सेकंड नोड ये रहा, लेकिन बीच में मेंबर नहीं बना है हमारा। मेंबर इसलिए नहीं बना है, मैं कंट्रोल जेड से अंडो करता हूँ। किसी भी सॉफ्टवेयर में अंडो करने का एक ही टूल होता है, कंट्रोल प्लस जेड। और ये एक ही नोड बचा है, इसको सिलेक्ट किया, दोबारा उसी टूल पे गए, यहाँ पे एक्स डायरेक्शन सिलेक्ट की, स्टेप वन, स्पेसिंग फाइव। अब यहाँ पे लिंक करता हूँ मैं, लिंक पे क्लिक करूंगा तभी जो नया नोड बनेगा वो लिंक हो जाएगा फर्स्ट नोड से। अब ओके कर देता हूँ तो देखो बीम बन चुका है। शिफ्ट एन से नोड नंबर, शिफ्ट बी से बीम नंबर, और यहाँ इस टूल से आप देख सकते हो उसकी लेंथ।
तो अब आपको लग रहा होगा कि ग्रिड में पाँच मीटर का बीम बनाना तो बहुत ईजी है, जीरो पे क्लिक करना, फाइव पे क्लिक करना, लेकिन ये टूल बहुत ही ईजी है बड़े बड़े स्ट्रक्चर बनाने के लिए, सारी चीज़ आप इसी से बनाओगे। ठीक है, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। और अब हम दूसरा स्ट्रक्चर बनाते हैं। अब मेरे को स्ट्रक्चर बनाना है एक चार मीटर और दूसरा बीम भी चार मीटर। इसमें कितने नोड हैं? वन टू थ्री नोड हैं। और कितने स्टेप्स होंगे इसमें बताओ, क्योंकि एक एक से बनाना पड़ेगा, दूसरा नोड कॉपी होगा तो एक स्टेप, फिर ये वाला नोड आगे कॉपी होगा चार मीटर पे, तो डायरेक्शन है हमारी एक्स, लिंक करना पड़ेगा।
Two step.
तो मैं दोबारा से यहाँ पे जीरो जीरो क्लिक टाइप कर दूंगा तो नोड बन जाएगा, ये रहा बन गया। इस नोड को नोड कर्सर से सिलेक्ट किया, टूल पे गया, direction X, step two, spacing four, link पे क्लिक करना है, ओके। तो आप यहाँ देख सकते हो, सेव करने के लिए पूछ रहा है, तो दो बीम बन चुके हैं यहाँ पे, इस वाले की भी लेंथ चार मीटर। इसको भी डिलीट करते हैं, अब दूसरा स्ट्रक्चर बनाते हैं। अब जो स्ट्रक्चर है उसमें है आपका 4.5 मीटर पहला बीम, दूसरा बीम भी 4.5 मीटर और तीसरा बीम है तीन मीटर। तो यहाँ पे एक नोड तो हमें मिलेगा पहले से, दूसरा node copy, first step, second step, third step, तीन स्टेप चाहिए, लेकिन यहाँ पे स्पेसिंग अलग अलग है, तो यहाँ पे ये वाली देखने की बात है। तो मैंने एक जॉइंट बनाया जीरो जीरो करके, या ग्रिड से बना सकते हो। नोड कर्सर से सिलेक्ट किया, ट्रांसलेट रिपीट टूल पे क्लिक किया, डायरेक्शन क्योंकि एक्स में बन रहा है ये, अभी वाई जेड सब में बना के देखेंगे। एक्स सेलेक्ट किया, स्टेप कितने हैं, वन टू थ्री। अब यहाँ पे देखने वाली चीज़ है, जैसी मैं तीन स्टेप यहाँ पे करता हूँ या एक से ज़्यादा, तो यहाँ पे टेबल बन जाती है, और अगर मैं स्टेप कम करता हूँ तो टेबल देखो कम हो रही है, सेल्स एक स्टेप में एक। अगर तीन स्टेप डाले तो तीन बन गई। अब अगर स्पेसिंग यूनिफॉर्म नहीं है, अलग अलग है, तो आपको इस वाली स्पेसिंग को नहीं टच करना है, आपको इस वाली स्पेसिंग को टच नहीं करना है अगर स्पेसिंग नॉन यूनिफॉर्म है, क्योंकि हमारे पास जो स्पेसिंग है वो साढ़े चार, साढ़े चार, तीन मीटर है। अगर मैं यहाँ साढ़े चार डालूंगा तो तीनों साढ़े चार हो, इसलिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे डालूंगा फोर पॉइंट फाइव, दूसरे वाले सेल में भी डालूंगा 4.5, तीसरे वाले सेल में डालूंगा कितना, तीन मीटर, क्योंकि हमारे तीन स्पैन है, साढ़े चार, साढ़े चार, तीन मीटर। और लिंक पे क्लिक करूंगा और ओके कर दूंगा। ये देखो जैसे ही मैं ओके कर रहा हूँ एरर आ रहा है। एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने जॉइंट को सिलेक्ट नहीं किया है, यहाँ पे सिलेक्ट किया, अब ओके किया तो देखो साढ़े चार, साढ़े चार और तीन मीटर ये बन गया। ठीक है, तो ये भी बन गया एक्स डायरेक्शन में। अब दूसरा बनाते हैं, अब थोड़े से और टूल इसके जानते हैं हम क्या है। एक जॉइंट बना लेता हूँ, उसके बाद थोड़ा सा हम प्रैक्टिस करते हैं इसकी। नोट को नोट कर सेलेक्ट कर लिया, उस टूल पे दोबारा गए तो ये जो एक्स वाई ग्लोबल डायरेक्शन दी हुई है तो आप समझ गए, जब मैं एक्स डायरेक्शन में बना रहा हूँ तो एक्स सेलेक्ट करना है, वाई डायरेक्शन में बना रहा हूँ तो वाई सेलेक्ट करना है, जेड डायरेक्शन में बना रहा हूँ तो जेड सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपका आ रहा है स्पेसिंग, ये भी आप समझ गए, जब यूनिफॉर्म स्पेसिंग है, अगर दस स्पैन भी बना रहे हो, दस के दस की जो विड्थ है वो यूनिफॉर्म है तो आप यहाँ पे डाल सकते हो, लेकिन अगर नॉन यूनिफॉर्म है तो आपको यहाँ पे टेबल में फिल करना पड़ेगा। नंबर ऑफ स्टेप भी आपको पता है, लिंक भी आपको पता है। अब रह गया इसमें री नंबर्स और ये वाले ऑप्शन, और एक यहाँ पे लॉक है ओपन बेस। अब इन सब की बात करते हैं। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं री नंबर बेस की, ठीक है, इसको समझो थोड़ा सा। पहले मैं बना लेता हूँ एक बीम, आ, ये रहा मेरा बीम लिंक, ओके, इन सबको डायमेंशंस को हटा देता हूँ। अब देखो इसमें जो बीम के नंबर हैं, जो बीम का नंबर है और नोड्स का नंबर है वो वन से स्टार्ट है, वन टू थ्री फोर, और जो बीम का नंबर है वो भी वन से स्टार्ट है, one two three four. But मैं चाहता हूँ कि इस नंबर से स्टार्ट ना हो, कोई और नंबर हो जब मैं नया नोड बनाऊं। आवाज़ आ रही है ना?
Yes sir.
Yes sir.
हाँ, तो मैं ये कह रहा था कि जो री नंबर वाला ऑप्शन है ये क्यों है, रीज़न क्यों दिया हुआ है और काम क्या होता है आपको पता चल गया कि जब मैं कोई नया नोड बना रहा हूँ वो एक से स्टार्ट हो रहा है, मैं एक से नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ उस, उसकी नंबरिंग हंड्रेड से स्टार्ट हो। लेकिन ऐसा ये क्यों दिया हुआ है, ऐसी जरूरत क्या पड़ती है? इसलिए पड़ती है जब हम बिल्डिंग बनाते हैं ना एक, और बिल्डिंग में बहुत सारे बीम्स होते हैं, जैसे ये बिल्डिंग है, ये ग्राउंड फ्लोर, ये है आपका प्लिंथ लेवल, प्लिंथ लेवल वो बीम जो ग्राउंड पे होते हैं, ये है प्लिंथ लेवल, ये है आपका ग्राउंड फ्लोर के बीम, ये है आपके फर्स्ट फ्लोर के बीम, ये है आपके सेकंड फ्लोर के बीम और ये है थर्ड फ्लोर के बीम। तो इस बीम के नंबर जो है ना जैसे फर्स्ट फ्लोर की बीम है, अगर मैं सौ से स्टार्ट करूंगा तो मुझे पह-, पता चल जाएगा कि ये फर्स्ट फ्लोर के हैं नंबर देख के ही। अगर मैं सेकंड फ्लोर के बीम 200 से स्टार्ट करूं तो मेरे को अगर किसी बीम का नंबर है 237 तो मेरे को एकदम पता चल जाएगा कि सेकंड फ्लोर का बीम है नंबर से। तो ये थोड़ी सी सुविधा हो जाती है। तो इसलिए आपकी मर्जी जिस नंबर से आप स्टार्ट करना चाहते हो बीम को जिस फ्लोर पे, इसलिए ये ऑप्शन गिवन है। तो मैं देखो नया बनाता हूँ और दूसरी डायरेक्शन में बनाता हूँ। ये तो बीम बन चुके हैं। दूसरी डायरेक्शन में बीम को देखने के लिए आप आइसोमेट्रिक आपको एक्टिवेट करना पड़ेगा, लास्ट वाला क्यूब, तभी सही से दिखाई देगा। अब मैं इस फोर्थ वाले नोड को इस डायरेक्शन में मूव कराऊंगा। ये कौन सी डायरेक्शन है, जेड, ठीक है। तो मेरे को क्या करना होगा, नोड कर्सर से इस वाले जॉइंट को सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। और मैंने ट्रांसलेट रिपीट टूल को ऑन किया और डायरेक्शन क्या होगी, जेड। स्टेप मान लो दो स्टेप ले लिए, स्पेसिंग पाँच ले ली, लेकिन लिंक भी कर दिया। अब री नंबर पे क्लिक करना है। री नंबर पे क्लिक करते ही उन स्पेसिंग के आगे नंबर आ गया, नंबर फ्रॉम, ठीक है, मेंबर की बात हो रही है। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ सौ, यहाँ पे डाल देता हूँ एक सौ एक, ठीक है। अब मैं ओके करता हूँ, यस। तो देखो यहाँ पे एक बार इनको ऑन ऑफ करते हैं। हम्म, तीन चार पाँच ही आई नहीं, क्या मेरे से कुछ गलती हो गई है? मैं कंट्रोल जेड करता हूँ दोबारा से। कभी-कभी हर सॉफ्टवेयर की बात है, कभी-कभी, अ, कंट्रोल जेड जो अंडो करने का ऑप्शन होता है उसकी एक लिमिट होती है, अभी इसमें नहीं हो रहा है। तो मैं इस वाले जॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ और दोबारा से ट्रांसलेट करता हूँ और ट्रांसलेट जेड में करता हूँ, दो स्टेप करता हूँ और यहाँ लिंक और री नंबर करता हूँ, नंबर फ्रॉम, दो सौ, दो सौ दस, ठीक है। अब ओके करता हूँ, यस। हम्म, एक मिनट चेक कर लेता हूँ ये हो क्यों नहीं रहा है, दूसरे नोट को करके देखता हूँ। डायरेक्शन जेड, दो या तीन स्टेप, लिंक, री नंबर, ये हो गया, इसको किया, ओके। एक सेकंड रुकना बस।
हम्म क्या प्रॉब्लम थी समझ में आ गई? देखो ये जो टूल है इसमें अगर आपने जॉइंट सेलेक्ट किया है तो ये क्या बनाएगा, नए, ये नए जॉइंट्स बनाएगा, ठीक है। और लिंक से क्या होगा, लिंक से क्या होगा, बीच के जो मेंबर्स हैं वो लिंक हो जाएंगे। यानी कि यहाँ पे अगर मैंने फोर्थ जॉइंट सेलेक्ट किया है और एक स्टेप है तो नेक्स्ट जॉइंट यहाँ पे बनेगा, जो मैं स्पेसिंग डालूंगा पाँच मीटर की। और ये जो बीच में लाइन है, मेंबर जो क्रिएट हो रहा है वो लिंक से हो रहा है, इसलिए हमारा री नंबर वाला टूल काम नहीं कर रहा था। ये काम कब करता है, जब हम मेंबर को रिपीट करते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे देखो केवल मेंबर सेलेक्ट करता हूँ, ये मेंबर मैंने सेलेक्ट किया। अब इसमें मैंने स्पेसिंग डा-, डायरेक्शन डाली जेड, स्पेसिंग डाली, लिंक डाला दो, स्पेसिंग डाल दी छः मीटर, लिंक कर दिया, री नंबर कर दिया और यहाँ पे डाल दिया सौ, यहाँ पे डाल दिया एक सौ एक। अब क्या होगा, ये जो बीम बनाया ये रिपीट होगा कितनी बार, दो बार। एक बीम यहाँ पे बनेगा, एक बीम यहाँ पे बनेगा। इसका नंबर क्या होगा सौ और इसका नंबर क्या होगा वन हंड्रेड वन। और यहाँ पर जो बीम बनेगा ये किसकी वजह से बनेगा, ये लिंक होने की वजह से बनेगा, क्योंकि ये जॉइंट रिपीट हो रहे हैं तो ये जॉइंट के बीच में लिंक बना देगा, तो इस तरह का स्ट्रक्चर बन जाएगा। करके देखते हैं। ओके, देखो जो हमने टूल यूज किया है उसकी हेल्प से ये रिपीट हुए हैं दो बीम, और ये जो बीम बने हैं वाले फोर्थ और फिफ्थ जो बीम बने हैं ये वाले, ये वाले इसलिए बने हैं क्योंकि हमारा ये लिंक पे क्लिक था, और यहाँ पे इनकी नंबरिंग इसलिए चेंज हुई है क्योंकि ये इस बीम के बाद थे, ठीक है। अब इस टूल में और क्या बचा है वो भी सीख लेते हैं, फिर आपके डाउट पूछ लूंगा मैं, कोई भी डाउट हो तो। तो इस टूल में ये चीजें हो चुकी हैं, तीनों चीज, लिंक ये हो चुका है, ये हो चुका है, ये हो चुका है। अब तीन चीज बची है। देखो जनरल फ्लैग्स जो है, ऑल का मतलब क्या है, अगर इस बीम के ऊपर तीन नंबर बीम को जिसको मैंने रिपीट किया था, इसके ऊपर मान लो हमने लोड लगाया हुआ है, इसको प्रॉपर्टी दी है, दी है, और जब हम इसको ट्रांसलेट करते हैं नए बीम में, यानी बीम नंबर हंड्रेड और बीम नंबर वन थ्री में, मतलब है जो इसके पास प्रॉपर्टी है वो सारी इनको भी ट्रांसफर हो जाएंगी। अगर ये वाला ऑप्शन क्लिक करता हूँ ज्योमेट्री ओनली, तो ये ज्योमेट्री करेगा, केवल। अगर मैं geometry plus geometry plus property all करता हूँ तो ऑल। इस ऑप्शन को मैं अभी मैंने बताया नहीं आपको, जब मैं प्रॉपर्टी और ज्योमेट्री आपको बताऊंगा तब मैं इस ऑप्शन को यूज करके भी हम चेक कर लेंगे, बस मतलब समझ लो इसका। अब बात करें ओपन बेस। ओपन बेस के लिए मेरे को आपको थोड़ा सा नोटपैड पे बताना पड़ेगा, उसके बाद डाउट पूछ लेंगे। मुझे इस टाइप का स्ट्रक्चर बनाना है, फ्रेम, तो मैं क्या करूंगा, मैंने एक जॉइंट बनाया ये, इसको ट्रांसलेट किया वाई डायरेक्शन में, जो भी इसकी लेंथ है छः मीटर, तो ये बीम बन गया। इस बीम को सिलेक्ट करके ट्रांसलेट जब मैं करूंगा इस डायरेक्शन में एक्स में, तो ये नीचे भी बीम बना देगा और ऊपर भी बीम। लेकिन मैं चाहता हूँ केवल ऊपर बने नीचे ना बने, तो मैं क्या करूंगा, ओपन बेस पे क्लिक कर दूंगा। ठीक है, इसको एक बार ट्राई करते हैं, इन सबको डिलीट करते हैं। मैं एक जॉइंट बनाता हूँ, उस जॉइंट को मैंने सेलेक्ट किया। सबसे पहले वाई डायरेक्शन में पाँच मीटर का एक बीम बनाया, कॉलम। अब इस कॉलम को सिलेक्ट किया और इसको ट्रांसलेट किया एक्स डायरेक्शन में पाँच मीटर। अगर मैं इसमें ओपन बेस पे क्लिक नहीं करता हूँ तो देखो क्या होता है, इस तरीके का बन जाता है। पर मेरे को नीचे बीम तो चाहिए नहीं था, तो मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, दोबारा से ट्रांसलेट रिपीट टूल पे जाता हूँ और यहाँ लिंक के साथ ओपन बेस भी कर देता हूँ। अब देखो नीचे बीम नहीं बना। ठीक है, तो ये है। आप इससे हर तरह का स्ट्रक्चर इस टूल को यूज़ करके बना सकते हो आप। अब आपको यही टूल यूज़ करना है, बस एक बार प्रैक्टिस ग्रिड की और कोऑर्डिनेट की कर लेनी है। अब मुझे बताओ कि इस टूल में कोई भी किसी को डाउट हो तो मैं तीन चार स्ट्रक्चर इससे बनवाऊंगा अभी।
सर लास्ट वाला फिर से रिपीट कर दीजिए ओपन वाला।
सर के ऊपर वाला कौन सा है?
हाँ बताओ क्या चीज?
लिंक के ऊपर क्या है? लिंक
री नंबर, ये
लिंक हाँ सर ये
री नंबर अभी बताया ना, री नंबर करने के लिए।
सर जब री नंबर कर रहे थे उसके साथ हमें लिंक पे भी क्लिक करना था ना?
हाँ लिंक पे भी क्लिक करना है। लिंक पे क्लिक नहीं करोगे तो इसको समझ लो थोड़ा सा। जैसे मैंने ये बीम सेलेक्ट किया है, नंबर का बीम, अभी मैं जॉइंट सेलेक्ट नहीं किया बीम। अगर मैं लिंक पे क्लिक नहीं करूंगा तो ये एक और कॉलम बना देगा, ये वाला कॉलम पर ये बीच में लिंक जो मेंबर बनाए ये नहीं बनाएगा। देखो ट्राई करके एक बार, दोनों चीज करके देखते हैं, एक बार जॉइंट सेलेक्ट करके एक बार मेंबर। अभी मेंबर सेलेक्ट किया मैंने, टूल को लिया, सारी स्पेसिंग वेसिंग, लिंक पे क्लिक नहीं कर रहा हूँ तो क्या हो रहा है देखो, लिंक पे क्लिक नहीं किया मैंने तो क्या हुआ, यहाँ पर मेंबर नहीं बने। अगर लिंक प्लस ओपन बेस करता तो ये वाला नहीं बनता, केवल लिंक लिंक पे क्लिक करूंगा तो दोनों बन जाएंगे। अब मैं जॉइंट सेलेक्ट करता हूँ, केवल यहाँ पे मैं इन दोनों जॉइंट को सिलेक्ट करूँगा और बिना लिंक के करके देखूँगा क्या होता है। तो मैंने नोट टूल से इन दोनों जॉइंट को सिलेक्ट कर लिया, कंट्रोल दबा के। कोई भी चीज़ डबल सेलेक्ट करनी होती है तो कंट्रोल दबा के, अगर सिंगल सेलेक्ट करके ये वाला सेलेक्ट करूँगा तो वो अनसेलेक्ट हो जाएगा, तो कंट्रोल दबा के सिलेक्ट कर लिया। अब ट्रांसलेट रिपीट टूल में, लेकिन मैं लिंक पे क्लिक नहीं करूँगा, ठीक है, ओके कर दूंगा। तो देखो केवल वो जॉइंट्स बन गए हैं यहाँ पे, बीच में मेंबर नहीं बना है, तो उसका मतलब ये है। और किसी का कोई डाउट इस टूल को लेके
नो सर.
नहीं है? ठीक है, इसमें जो ज्योमेट्री वाला रह गया है वो मैंने बता तो दिया है क्या होता है, बस समझा दूंगा। मान लो जैसे एक कॉलम है, इस कॉलम को मैंने क्रॉस सेक्शन प्रॉपर्टी दे दी 200 बाय 300 एम एम। ये क्या है? प्रॉपर्टी, ज्योमेट्री प्रॉपर्टी, और इसको प्रॉपर्टी दे दी मटेरियल कंक्रीट, ठीक है, जो अभी बताया नहीं है मैंने, आगे बताऊंगा। तो मैंने दो चीज़ दे दी, क्रॉस सेक्शन को बोलेंगे ज्योमेट्री और कंक्रीट को बोलेंगे प्रॉपर्टी। अगर यहाँ ऑल पे क्लिक करके इस कॉलम को सिलेक्ट करके मैं नया कॉलम बनाता हूँ तो उसको भी ये दोनों प्रॉपर्टी मिल जाएंगी। अगर मैं ज्योमेट्री पे क्लिक करता हूँ केवल, फिर नया कॉलम बनाता हूँ तो उसको केवल 200 बाय 300 मिलेगा, और अगर नीचे वाले को क्लिक करता हूँ तो उसको 200 बाय 300 प्लस कंक्रीट भी मिल जाएगा। ठीक है, तो ये ऑप्शन ये है इसका मतलब। अब कुछ स्ट्रक्चर मैं बनाता हूँ नोटपैड पे, फिर उनको इस पे बना के दिखाता हूँ। सबसे पहले एक स्ट्रक्चर मैं ऐसा बनाऊंगा इस तरीके का, पाँच मीटर, मैं यूनिट नहीं लिख रहा हूँ, बस सब मीटर में ही समझना। एक ये बनाऊंगा स्ट्रक्चर। अब देखो जरूरी नहीं है इस टूल से हर स्ट्रक्चर भी बन जाए, ठीक है। ये वाला स्ट्रक्चर बनाता हूँ सिक्स मीटर, और ये जो आपका परपेंडिकुलर डिस्टेंस है यहाँ तक ये थ्री मीटर है। एक स्ट्रक्चर ये बनाते हैं और एक बनाता हूँ मैं थ्री डी स्ट्रक्चर इस तरीके का। ये चार कॉलम है इसके, ये है सिक्स मीटर, ये है five metre, six metre, five metre, और कॉलम जो है सारे दस मीटर के हैं। तो तीन स्ट्रक्चर बनाते हैं। सबसे पहला पाँच पाँच मीटर के कॉलम है, फिर छः मीटर के बीम है, ठीक है। देखो कितना मैं बनाने का तरीका सबका अलग हो सकता है, ठीक है। कोई मान लो कोई ग्रिड से बना रहा है, कोई कोऑर्डिनेट से बना रहा है, कोई इस टूल को यूज़ कर रहा है और इस टूल को भी यूज़ कर रहा है अलग तरीके से। जैसे कि मैं अगर ये फर्स्ट वाला बनाऊंगा स्ट्रक्चर तो मैं इसको मानता हूँ फर्स्ट नोड, यहाँ से स्टार्ट करूँगा। कोई स्टूडेंट यहाँ से भी स्टार्ट कर सकता है, कहीं से भी, पर इजी होता है कॉर्नर के फर्स्ट पॉइंट से लेके। तो मैं इस वाले जॉइंट को पहले ड्रॉ करूँगा। तो यहाँ पे सारी चीज़ें डिलीट कर देते हैं। सबसे पहले मैं कोऑर्डिनेट्स या ग्रिड ऑन करता हूँ और जीरो पे क्लिक करके ग्रिड को ऑफ कर दूंगा। जीरो पे क्लिक किया, ग्रिड को ऑफ कर दिया, तो एक नोड मिल गया मुझे। इस नोड को नोड कर्सर से सिलेक्ट किया, क्योंकि आप देख सकते हो कि हमारे पास ये डायरेक्शन जो है ये वाई है, तो वाई डायरेक्शन में दो कॉलम है पाँच पाँच मीटर के। तो ये टूल मैंने लिया, डायरेक्शन वाई टू स्टेप पाँच मीटर पहले से लिंक करना है, ओके कर देना है। तो ये बन गए हमारे पास दो कॉलम। इन दोनों कॉलम को सिलेक्ट करना है, ट्रांसलेट उससे नॉर्मल कर्सर से बीम से, और इनको अब हम आइसोमेट्रिक व्यू से हटा के फ्रंट व्यू पे लगा लेते हैं फर्स्ट क्यूब पे। Translate repeat tool, X direction में छः मीटर के एक ही बीम है, एक स्टेप सिक्स मीटर, लिंक। अब इसमें ओपन बेस करूं या ना करूं, कोई बताएगा ओपन बेस पे क्लिक करना है कि नहीं करना? ये पहला स्ट्रक्चर बना रहा हूं मैं।
सर ओपन बेस करना है।
हाँ करना है, क्योंकि हमें नीचे बीम नहीं चाहिए बेस पे, और जरूरी भी नहीं है, आप लिंक करके जब बेस का बन जाएगा उसको डिलीट भी कर सकते हो। देखो ये बन गया स्ट्रक्चर उस टाइप का, ठीक है। ये पहला स्ट्रक्चर बन गया। अब मैं दूसरा बनाता हूँ, ये वाला। अब ये वाला कैसे बनेगा, इसी टूल को यूज करके भी बना सकता हूँ मैं, ग्रिड से भी बना सकता हूँ, कोऑर्डिनेट से भी बना सकता हूँ, ठीक है। देखते हैं, ट्राई करते हैं। ये सारे डिलीट किए, जीरो जीरो पे एक नोट बनाया, नोट कर्सर से इसको सिलेक्ट किया, ट्रांसलेट रिपीट टूल में गया, क्योंकि नीचे वाला जो बीम है वो छः मीटर का है, पहले ये बना लेता हूँ मैं। तो एक स्टेप छः metre spacing, X direction, link करना है, ये बन गया। अब इसके ऊपर यहाँ से तीन मीटर पे एक नोड है और ये दोनों ज्वाइन है, ठीक है। लेकिन ये इंक्लाइंड, ये जो ट्रांसलेट रिपीट टूल है, ये केवल एक्स वाई जेड में ट्रांसलेट करता है चीज़ों को, ये किसी एंगल पे ट्रांसलेट नहीं करता। इसमें एंगल का ऑप्शन तो नहीं दिया हुआ है ना। तो मैं क्या करूंगा, मैं एक नोड को ट्रांसलेट करता हूँ कहाँ, ऊपर। हाइट कितनी है हमारे स्ट्रक्चर की? हाइट मैंने बताई नहीं है। हाइट मान लो ये छः मीटर ही है, मैंने तो ये तीन मीटर ये बताया था, ये ये स्पेसिंग, ठीक है, छः मीटर हाइट मान लो। तो मैं इस नोड को ट्रांसलेट करता हूँ वाई में कितना, सिक्स मीटर। लिंक लिंक नहीं करता हूँ, नोड नोड को चाहिए। अब देखो कितने सारे तरीके से मैं इसको बनाता हूँ। तो क्या केवल केवल ये वाला टूल यूज करता हूँ मैं, तो क्या होता है, मैंने लिंक नहीं किया है तो ये नोड क्या होगा, ये नोड यहाँ पे ऊपर बन जाएगा छह मीटर पे, ये बन गया। अब इस नोड को सिलेक्ट किया, इसको तीन मीटर में ट्रांसलेट कर दिया, एक्स में तीन मीटर में बिना लिंक किए, ये हो गया। अब इस नोड की जरूरत नहीं है हमें, तीन नंबर की, इसको डिलीट कर दिया। अब यहाँ पे हमारा सब कुछ बन चुका है, केवल हमें इन दोनों को कनेक्ट करना है। तो इन दोनों को कनेक्ट करने के लिए देखो ये बीम नंबर क्या है, वन, नोड नंबर वन, ये नोड नंबर वन, ये नोड नंबर फोर, इनको बीच में कनेक्ट करना है तो आप यहाँ डाल सकते हो node number one, node number four, enter, ये बन गया। और यहाँ पे नोड नंबर फोर और node number two, node number four, node number two, enter, तो ये बन गया। एक तरीका ये हो गया जिसमें मैंने एक नोड को ट्रांसलेट किया इस डायरेक्शन में यहाँ पे, और फिर मैंने यहाँ कोऑर्डिनेट की हेल्प से इनको कनेक्ट कर दिया। अब मैं अंडो करता हूँ और भी चीज़ें बताता हूँ आपको क्या क्या कर सकते हो। Control Z, control Z, control Z. इस तीन मीटर के बीम को हमें कहाँ ले जाना है, यहाँ पे ले जाना है। तीन मीटर, सॉरी, जो नोड नंबर थ्री है उसको उठा के यहाँ रखना है तीन मीटर पे। कॉपी नहीं कर रहा, मूव, इसी को मूव करना है। तो देखो कितना सिंपल है। मैं इस जॉइंट पे जैसे क्लिक करता हूँ तो इसके कोऑर्डिनेट यहाँ पे हाईलाइट हो जाते हैं डार्क कलर में, जीरो सिक्स जीरो। तो एक्स में ये कहाँ पे है, जीरो पे। अगर मैं एक्स में तीन मीटर डाल दूं, देखो ये मूव हो गया, यहाँ से यहाँ हो गया, क्योंकि यहाँ पे जो कोऑर्डिनेट थे इसके उसमें एक्स जीरो था, ये डायरेक्शन एक्स है, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स डायरेक्शन में एक्स की वैल्यू जीरो थी, तो मैंने जैसे इस नोड पे क्लिक किया तो उसके कोऑर्डिनेट हाईलाइट हो गए, उसमें मैंने एक्स की जगह पर तीन डाल दिया तो ये नोड मूव होके यहाँ पे आ गया। अब आप इसको यहाँ से भी कर सकते हो, या एक नया टूल बता देता हूँ मैं आपको, ऐड बीम, नया टूल है, समझ लो उसको, ऐड बीम। ऐड बीम से आप किसी भी दो जॉइंट पे क्लिक करोगे तो बीम बन जाएगा, ठीक है। उसका आइकन मैं दिखा देता हूँ आपको।
उसका आइकन है ये ये ऐड बीम। इसके अंदर और भी ऑप्शन है, अभी वो बाद में बताएंगे। ए बीम है, अब इसको यूज करके दिखाता हूँ। इस पे मैंने क्लिक किया, नोड नंबर वन पे क्लिक किया, फिर नोड नंबर थ्री पे क्लिक किया, बन गया। नोड नंबर थ्री पे क्लिक किया, नोड नंबर टू पे क्लिक किया, बन गया। जॉइंट टू जॉइंट क्लिक करना होता है, बीम बन जाता है, है ना। अब देखो कितने सारे तरीके निकल के आ रहे हैं कोई भी स्ट्रक्चर बनाने के। अब वो आपके ऊपर है कि आपको कौन सा अच्छा लगता है, ठीक है। और वो स्ट्रक्चर पे भी डिपेंड करता है कैस, किस टाइप का स्ट्रक्चर है, बहुत बड़ा है, बहुत छोटा है, सिंगल प्लेन स्ट्रक्चर है, ग्रिड पे बना दिया। अब मैं इसको डिलीट करता हूँ, अब नेक्स्ट स्ट्रक्चर को बनाता हूँ, फिर डाउट पूछेंगे। नेक्स्ट है थ्री डी स्ट्रक्चर, ठीक है। इसके जो आपके जो ये जेड डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन जेड है, इसमें बीम है पाँच मीटर के, और ये एक्स डायरेक्शन है, इसमें छः मीटर के हैं, और वर्टिकल हाइट हमारी दस मीटर में है। ये वाई होता है, हाइट हमेशा वाई में होती है, ठीक है। प्लान हमेशा एक्स ओ जेड में होता है। तो मेरे को याद हो गया है तो मैं बनाता हूँ। सबसे पहले एक जॉइंट, ठीक है, इस जॉइंट को मैंने सेलेक्ट किया नोड टूल से, और एक्स डायरेक्शन में बीम थे हमारे छः मीटर के, तो translate repeat tool, direction X छः मीटर, एक ही स्टेप लिंक, ओके। इस पे चला जाता हूँ मैं आइसोमेट्रिक व्यू पे। अब इस बीम को सिलेक्ट करता हूँ और ये जेड डायरेक्शन में ट्रांसलेट रिपीट टूल से, क्योंकि जेड डायरेक्शन में पाँच मीटर के बीम, तो पाँच एक स्पेसिंग लिंक बन गया। अब मैं क्या करता हूँ, चारों नोड सेलेक्ट करता हूँ केवल, क्योंकि हमें वाई में बनाने हैं। चारों नोड सेलेक्ट किए और डाउनवर्ड बनाना है, क्योंकि हमारा ऊपर की ओर एक्स वाई पॉजिटिव है, यहाँ आप देख सकते हो, और नीचे की ओर वाई नेगेटिव है, तो जो स्पेसिंग है वो नेगेटिव में डालनी होगी। चारों नोड सिलेक्ट हैं, ट्रांसलेट रिपीट टूल में गया मैं, वाई डायरेक्शन और स्पेसिंग माइनस टेन, क्योंकि कॉलम का हाइट टेन है, वो भी डाउनवर्ड, लिंक ओके। तो ये बन गया आपका थ्री डी स्ट्रक्चर। शिफ्ट बी से बीम नंबर नोड नंबर हटा देते हैं, ये रहा आपका थ्री डी स्ट्रक्चर। जो कीबोर्ड में एरो होते हैं ना, उनसे आप इनको रोटेट करके स्ट्रक्चर को देख सकते हो, ठीक है। आप बताओ किसी का कोई डाउट हो तो।
कोई डाउट किसी का?
सर अगर मैं उसकी जो बीच की स्पेसिंग है वो एक्सटेंड करनी हो तो?
जो बीम की स्पेस है वो एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर बना स्ट्रक्चर बन गया, आपने गलती से छह मीटर की जगह चार मीटर कर दिया है, तो कैसे उसको ठीक करें, ये क्वेश्चन है आपका?
Yes sir.
ठीक है, इसका भी तरीका है, बहुत सारे तरीके हैं, कुछ शायद मेरे को याद ना आ रहे हो, जो अभी दिमाग में आ रहे हैं वो तरीका बता देता हूँ मैं। ये जो डायरेक्शन है बीम की, ये पाँच मीटर है, मान लो पाँच रॉन्ग है, हमें यहाँ रखनी थी छः मीटर, साढ़े सात मीटर रखनी थी, सात मीटर। मैं चाहता था इन बीम की लेंथ सात मीटर हो, तो मुझे क्या करना पड़ेगा? काफी सारे तरीके मेरे दिमाग में आ रहे हैं, मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, अभी जो दिमाग में आ रहा है, मैं इतने पोर्शन को सिलेक्ट करूंगा। अब इतने पोर्शन को कैसे सिलेक्ट करूं? या तो कंट्रोल दबा के कीबोर्ड से, नॉर्मल की, की से आप ऐसे कर सकते हो, ऐसे। दूसरा तरीका क्या है, मैं जाऊंगा फ्रंट व्यू पे और ड्रैग कर लूंगा ऐसे, तो देखो अब आइसोमेट्रिक पे जाऊंगा तो दोनों सेलेक्ट हो जाएंगे। फ्रंट पे नहीं, लेफ्ट में जाना था मुझे, अब ये हो गए सिलेक्ट। ठीक है, दोनों तरीके। राइट क्लिक करूंगा और यहाँ पे ऑप्शन है मूव, मूव पर क्लिक किया और मुझे किस डायरेक्शन में, ये कौन सी डायरेक्शन है, ये है जेड डायरेक्शन, और इसमें कितना मूव और करना है, मैंने कहा सात मीटर करना था तो दो मीटर और, तो मैं जेड में कितना डाल दूंगा, दो, और ओके कर दूंगा। तो मैं करता हूँ यहाँ पे दो मीटर और ओके, यस। ठीक है, अब देखो यहाँ पे हुआ क्या है, यहाँ पे क्या हुआ है, वो जो फ्रेम था आपका वो आपका मूव हो गया। मैंने कहा आपको कि ये जो तरीका आपने जो चीज़ पूछी है काफ़ी तरीकों से हो सकती है। अभी जो मेरे दिमाग में आया मैं वो बता रहा हूँ, फिर एक और दिमाग में आ गया वो भी बता दूंगा। इन दोनों को फिर डिलीट करना पड़ेगा आपको और ऐड बीम से बनाना पड़ेगा, लेकिन इसमें एक खामी है, इस वाले तरीके में गलती है। अभी सात मीटर के हो गए हैं, इसमें गलती क्या है कि जो सात मीटर की बीम से पहले जो पाँच मीटर की बीम थे, मान लो उनको आपने प्रॉपर्टी दी हुई है, कोई कंक्रीट मटेरियल क्रॉस सेक्शन दिया हुआ है, उनके ऊपर लोड भी लगाया हुआ है, बहुत सारा काम किया हुआ है उन पाँच मीटर के बीम के ऊपर, और बाद में आपको पता चला कि यार ये सात मीटर के होने थे और आपने ये वाला तरीका अपनाया जो मैंने अभी बताया, तो इसमें उनको डिलीट करके दोबारा बनाना पड़ा। इसमें क्या हुआ, दोबारा बनाने पे उनकी सारी प्रॉपर्टी चली गई, अब उनकी दोबारा से प्रॉपर्टी डालनी होगी, तो ये थोड़ा सा गलत तरीका हो गया। अब दूसरा तरीका जो दिमाग में आया है मेरे वो बता देता हूँ।
इसको अंडो कर लेते हैं। ये पाँच मीटर के हैं अभी। दूसरा तरीका ये है कि आप बीम सेलेक्ट ना करके ना जॉइंट सेलेक्ट करो, ये जॉइंट, चारों जॉइंट, क्योंकि जॉइंट अगर मूव होंगे आती है बीम भी स्ट्रेच, ठीक है। तो जॉइंट सेलेक्ट किया और राइट क्लिक किया और मूव किया, वो वही जेड, ओके यस। अब देख रहे हो आप, अब वही पाँच मीटर वाले बीम स्ट्रेच होके सात मीटर में आ गए, ठीक है। एक तरीका ये है। अभी एक तरीका और याद आ गया, कंट्रोल जेड कर के जैसी मैं इस जॉइंट पे क्लिक करूंगा तो इसके कोऑर्डिनेट यहाँ पे शो होंगे। जैसी मैंने इस जॉइंट को सिलेक्ट किया इसके कोऑर्डिनेट यहाँ दिखा रहा है, जेड डायरेक्शन में पाँच दिखा रहा है, इसको सात करना है। इसी तरह चार बार करना होगा, इसको किया सात, एंटर, तो देखो ये स्ट्रेच हो गया। इस पे क्लिक किया, इसका भी जेड और नीचे वाले का भी सिलेक्ट किया, इसका भी जेड। ये थोड़ा सा लेंदी है, ये रहा, ठीक। तो ये तीन तरीके अभी जो मेरे दिमाग में आ रहे हैं वो यही हैं, और भी तरीके हो सकते हैं, जब आएंगे टाइम टाइम पे तो मैं वो भी बता दूंगा। जब प्रॉब्लम्स आएंगी, बड़े बड़े प्रोजेक्ट करेंगे तो वहाँ पे दिक्कतें आएंगी, तो उनको सॉल्व करेंगे तो तब आएगा दिमाग में, तो तब उसको करते हैं हम। तो ये तरीके थे हमारे तीन तरीके स्ट्रेच करने के। और भी टूल हैं स्ट्रेच के, आगे बताइए। अब बताओ किसी को इसमें कोई इस स्ट्रक्चर में?
No sir.
चलो नोटपैड पे चलते हैं। आपको पता है कि जो आपको किसी में आप कंसल्टेंसी में काम करोगे, जॉब करोगे, तो आपको जो आर्किटेक्चर ड्राइंग देगा, तो जो छोटी कंसल्टेंसी होती है उसमें क्या होता है, जो आर्किटेक्चर ड्राइंग को जो मैंने आपको बताया ना कि स्ट्रक्चर ड्राइंग में कन्वर्ट करना पड़ता है, तो वो एक स्ट्रक्चर इंजीनियर को ही करना पड़ता है छोटी कंसल्टेंसी में। तो स्ट्रक्चर इंजीनियर को ऑटोकैड भी आना चाहिए, ठीक है। और जो बड़ी कंसल्टेंसी होती है उसमें क्या होता है, एक ड्राफ्टमैन रखा होता है जिसका नाम होता है ड्राफ्टमैन, उसकी जॉब प्रोफाइल का नाम होता है ड्राफ्टमैन, उसे ऑटोकैड का एक्सपर्ट होता है वो। तो वो क्या करता है, जो आर्किटेक्चर ड्राइंग है उसको वो कन्वर्ट कर देता है स्ट्रक्चर ड्राइंग में, और वो फिर स्ट्रक्चर इंजीनियर को दे देता है, फिर वो अपना काम करता है, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें होती हैं। तो जो स्ट्रक्चर ड्राइंग आती है वो किस टाइप की आती है, फिर उसको हम कैसे चलते हैं। मान लो कोई बिल्डिंग है तीन फ्लोर की, तो उसका डाटा कैसे आएगा वो बता रहा हूँ। फिर हम उसको तीन फ्लोर की बिल्डिंग को का मॉडलिंग कैसे करेंगे, अभी केवल मॉडलिंग का पार्ट चल रहा है आपका, ठीक है। तो उसकी मॉडलिंग कैसे करेंगे, तो जो आपको ऑटोकैड ड्राइंग मिलेगी वो कैसे मिलेगी कि सबसे पहले होगा आपके पास एक प्लान। प्लान क्या होता है, किसी भी बिल्डिंग का टॉप से जो देखते हैं, तो एक छोटी सी स्क्वायर बिल्डिंग है ये रही, तो ये प्लान है।
ऑटो कैड के अंदर ये बना होगा और यहाँ पे कॉलम बने होंगे। इन सब पर यहाँ जो साइज़ होगा वो गिवन होगा, फ्लोर में इसको फ़र्स्ट बोल देते हैं, इसे टू बोल देते हैं। तो ये क्या टू इस तरह से बोलते हैं, ठीक है। और ये जो बीच बाहर निकले हुए हैं,
सर अभी आपकी वॉइस ब्रेक हुई थी आप दोबारा बोल दीजिए।
अच्छा, जो आर्किटेक्चर ड्राइंग से स्ट्रक्चर ड्राइंग हमको मिलती है, जिसे एक ऑटो कैड ड्राफ्टमैन बनाता है, एक Civil engineer बनाता है, तो ड्राइंग किस तरह से मिलती है?
Yes sir starting.
एक तो बिल्डिंग का प्लान मिलता है। तो मैंने एज्यूम कर लिया एक थ्री फ्लोर की बिल्डिंग है, तो बिल्डिंग का प्लान होता है टॉप व्यू, बिल्डिंग को जो टॉप से देखते हैं हम। तो ये टॉप व्यू मैंने बनाया है जिसमें पाँच पाँच मीटर बाय पाँच मीटर का टॉप से दिख रहा है उसका प्लान। और ये जो रेक्टेंगुलर है हर कॉर्नर पे, ये आपके कॉलम है। तो इनका साइज आपको खुद निकालना है, आर्किटेक्चर नहीं देगा, लेकिन आर्किटेक्चर बिल्डिंग का साइज दे देगा पाँच बाय पाँच के बीम में। एक होता है एलिवेशन। एलिवेशन में देखो जी का मतलब है ground floor, first floor, second floor, G plus two की बिल्डिंग है। और ये ग्राउंड फ्लोर के नीचे जो है आपका, ये आपका सोइल के अंदर जो कॉलम जा रहे हैं वो है, मिट्टी में जो जा रहे हैं, फाउंडेशन जहाँ पे बनती है, ठीक है। और यहाँ पे सपोर्ट जो होती है वो फिक्स होती है, फाउंडेशन को सपोर्ट, फिक्स सपोर्ट बोलते हैं, ठीक है। अभी मैं सपोर्ट के बारे में पूरी डिटेल बताऊंगा, अभी सपोर्ट को भूल जाना। और ये जो डेप्थ है ये 1.5 मीटर है, और हर फ्लोर की हाइट जनरली कितनी होती है, तीन मीटर। तो ये जो है आपको इस तरह की ड्राइंग मिलेगी, एक ऑटो कैड से बनी है। और इसको कैसे बनाना है आपको स्टैट प्रो में, ठीक है। सबसे पहले हम बनाते हैं प्लान। प्लान हमेशा किस में होता है, उसका प्लान जो होता है हमेशा एक्स और जेड में होता है, और हाइट किस में होती है हमेशा वाई में, ठीक है। अब हम इसको ऑटो कैड में बनाते हैं। इस सबको डिलीट किया, एक जॉइंट बनाया मैंने। अभी मैं क्या बना रहा हूँ, प्लान जो पाँच बाय पाँच का है। इसको सिलेक्ट किया, एक सेकंड मुझे लग रहा है कुछ दिक्कत तो नहीं आ रही।
ठीक है, इसको सिलेक्ट किया, translate repeat tool, X direction पाँच मीटर, लिंक ओके। फिर मैंने बीम कर्सर से इसको सिलेक्ट किया, नॉर्मल कर्सर से जेड डायरेक्शन, क्योंकि प्लान एक्स और जेड में बनता है इसलिए वाई नहीं ले रहा हूं मैं, लिंक पाँच मीटर ओके। तो ये बन गया प्लान। इस तरीके का तो दिखाई दे रहा है। अगर आप मैं इसमें जाएंगे तो आप बोलोगे कि सर इसमें तो कोने पे कॉलम बने हुए हैं रेक्टेंगुलर, वो क्यों नहीं दिखाई दे रहे? वो मैं अभी बाद में बताऊंगा, अभी वो भी एक डॉट से दिखाई देगा, ठीक है, क्योंकि अब मैंने प्रॉपर्टी नहीं दी है ना, इसलिए कॉलम भी किस तरह से दिखाई देंगे। तो ये जो डॉट है एक कॉलम ही समझो अभी, जिनकी अभी लेंथ नहीं है। अब इस पूरे को सिलेक्ट करना है क्योंकि ये प्लान है, इस पूरे को सिलेक्ट करना है, ट्रांसलेट रिपीट टूल पे जाना है, वाई डायरेक्शन, क्योंकि हाइट होती है वाई डायरेक्शन में। तो वाई वाई डायरेक्शन में मैंने सिलेक्ट की और कर दूंगा।
सर वॉइस क्लियर नहीं है।
हाँ,
वॉइस क्लियर नहीं थी।
ये सभी को नहीं आ रही या इनको ही नहीं आ रही, जरा बताओ।
नहीं सर सर अभी आ
यस सर, सभी को नहीं आ रही।
सर सभी को हो रही है वॉइस ब्रेक।
अब यहाँ तो बिल्कुल सब कुछ सही है, क्या किया जाए, एक सेकंड रुकना, बस चेक कर लेता हूँ। अब आ रही है आवाज?
यस सर।
ठीक है, थोड़ा और तेज बोल लेता हूँ मैं। तो मैंने क्या किया, जो प्लान बनाया है मैंने उसको पूरे को सिलेक्ट किया, क्योंकि नॉर्मल कर्सर है इसलिए पूरा प्लान सिलेक्ट हो गया है। ट्रांसलेट रिपीट टूल मैंने यूज किया, इसमें वाई डायरेक्शन सिलेक्ट की मैंने, और नंबर ऑफ स्टेप, क्योंकि नंबर ऑफ फ्लोर कितने तीन है और स्पेसिंग भी तीन मीटर है, लिंक पे क्लिक किया और ओके कर दिया। तो देखो ये जो रेड वाला है वो सिलेक्टेड है और जो ऊपर तीन रिपीट हुए हैं, ठीक है। और मैं नीचे वाले बीम को डिलीट कर देता हूँ जो सिलेक्ट है। तो देखो आपका उस तरीके का प्लान बन गया। ये एलिवेशन है, अगर मैं फ्रंट व्यू से देखता हूँ और आइसोमेट्रिक में देखता हूँ तो ये थ्री डी बन गया है, ठीक है। ये हमारे कॉलम है, ये सारे वर्टिकल कॉलम है।
सर हम ऐसा कर सकते हैं इसमें कॉलम और बीम को अलग अलग कलर से हाईलाइट कर दें।
नहीं, ऐसा नहीं कर सकते इसमें। इसमें देखो देख सकते हो, एक बार के लिए आप देख सकते हो कि मुझे एक बार देखना है, अपनी प्रेजेंटेशन पीपीटी में इमेज लगानी है, उसके लिए कर सकते हो। लेकिन ड्यूरेशन ऑफ काम करते वक्त ये आपका ऐसे लाइन डायग्राम में दिखाएगा। ऑप्शन है मेरे पास यहाँ पे स्ट्रक्चर डायग्राम के बहुत सारे कलर वलर के सब, लेकिन वो कुछ देर के लिए होता है, बस एक पिक लेने के लिए, कहीं शो दिखाने के लिए। लेकिन जब भी आप काम करते रहोगे इसमें तो ये ऐसे ही आपको टू डी में मतलब एक लाइन डायग्राम में सारा काम करना होगा। ठीक है, मैं बता दूंगा, टाइम आएगा जब कैसे इनको हाईलाइट करना है प्रेजेंटेशन में पिक लेने के लिए। ठीक है, वैसे ही ब्लैक में ही दिखाई देगा ऐसे। ये थ्री डी बन गया। अब एक नेक्स्ट स्टेप है, लास्ट टॉपिक है आज का, वो है सपोर्ट सिस्टम, वो बता दूंगा मैं इसमें। पहले थोड़ा सा सपोर्ट के बारे में समझाना है, उसके बाद में इसमें कैसे सपोर्ट लगाते हैं वो बता देता हूँ। उसके बाद यही सारी चीज़ें आपको ट्राई करनी है इसमें। ठीक है, देखो बहुत सारे इसमें सेकंड ईयर के स्टूडेंट भी हैं जिन्होंने शायद सपोर्ट, सपोर्ट का भी ज़्यादा अच्छे से पढ़ा नहीं होगा, इसलिए समझ लो। तीन टाइप की सपोर्ट होती हैं जो हमें स्टैड प्रो में यूज़ करनी है। पहली होती है फिक्स सपोर्ट, दूसरी होती है पिन सपोर्ट, तीसरी होती है रोलर सपोर्ट। फिक्स का मतलब है कोई चीज अगर बुक में देखोगे तो फिक्स का सिंबल जो है वो ऐसे होता है। मान लो हॉरिजॉन्टल बीम है और यहाँ फिक्स सपोर्ट लगानी है तो उसका सिंबल ऐसे होता है। अगर कॉलम है तो नीचे लगाना है तो फिक्स का सिंबल ऐसे होता है। ये तो बुक का हो गया, लेकिन स्टैड प्रो में इसका सिंबल इस तरीके से होता है। फिक्स का मतलब होता है किसी जॉइंट को बिल्कुल फिक्स कर दिया है, ठीक है, और फिक्स हो गया तो वहां पे बहुत सारी रिएक्शन फोर्स जनरेट होंगे। सबसे पहले फोर्स जनरेट क्या होता है, अगर ये एक ऑब्जेक्ट है, इसमें अगर मैं फोर्स लगाऊं यहाँ से एफ, ठीक है, अगर ये मूव हो रहा है तो कोई और रिएक्शन इसमें जनरेट नहीं होगी, ये मूव हो जाएगा। लेकिन अगर इसे मैं यहाँ से फिक्स कर दूं, यहाँ पे कोई वॉल है तो ये आगे जाएगा नहीं, तो उसके अपोजिट एक फोर्स जनरेट हो जाएगा। तो जहाँ पे फिक्सडिटी होती है वहाँ पर ही हमें एक्स्ट्रा फोर्स जनरेट होता है, ठीक है, और जहाँ पे फिक्स नहीं होता, फ्रीली मूव होती है, वहाँ फोर्स जनरेट नहीं होता। तो अगर हम फिक्स सपोर्ट देखें तो इसमें देखो एक रिएक्शन यहाँ जनरेट होती है एफ एक्स, एक रिएक्शन यहाँ जनरेट होती है एफ वाई, और एक रिएक्शन जनरेट होती है एफ जेड में। थ्री डी स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूँ, और यहाँ पे मूवमेंट भी जनरेट होती है, ठीक है। और जो पिन सपोर्ट होती है वो बुक में इस तरह से होता है उसका सिंबल, और जो आपका इसमें होता है क्या कहते हैं स्टैड प्रो में भी सेम होता है, और रोलर में जो होता है अब बुक्स में इस तरह से होता है।
और जो इसमें मिलेगा आपको स्टैड प्रो में वो इस तरीके का मिलेगा, ठीक है। तो पिन सपोर्ट, फिक्स सपोर्ट का मतलब है कोई जॉइंट को फिक्स कर देना। पिन का मतलब है कि किसी एक डायरेक्शन में फिक्स, लेकिन वो मूव हो सकता है। और रोलर का मतलब वो रोलर रोल कर रहा है। आप तीनों के मैं प्रैक्टिकली एग्जांपल देता हूँ। बिल्डिंग के जो कॉलम है वो जमीन में फाउंडेशन के साथ फिक्स होते हैं, मूव नहीं होते कहीं भी, वो फिक्स सपोर्ट हो गई। अगर किसी दो स्टील को बीच में मैं वेल्डिंग कर दोगे तो वो फिक्स सपोर्ट हो गई। पिन सपोर्ट क्या होती है, जो आपके घर के डोर्स हैं, वो जो डोर्स होते हैं वो फ्रेम के साथ पिन सपोर्ट होते हैं, जब भी वो मूव हो सकते हैं, कहीं जा तो नहीं सकते, जहाँ पे वो पिन है वहां से कहीं मूव तो नहीं हो रहे, लेकिन वो उस पिन के अबाउट रोटेट हो रहे हैं। रोलर सपोर्ट में का एग्जाम्पल है स्लाइडिंग गेट, जो एक डायरेक्शन में स्लाइड हो रहे हैं लेकिन कहीं जा मूव नहीं हो रहे हैं, स्लाइड एक ही डायरेक्शन में मूव हो रहे हैं बस, वो होता है रोलर सपोर्ट। तो जितनी भी बिल्डिंग्स है उसमें फिक्स सपोर्ट होती है, जितने भी ट्रस स्ट्रक्चर है उनमें पिन सपोर्ट होती है, सिंपल सपोर्टेड में रोलर होती है, और रोलर किसी और स्ट्रक्चर में होती है तो रोलर देखेंगे जब केस आएगा। तो जितनी भी बिल्डिंग बनाओगे आप उसमें फिक्स सपोर्ट ही लगाओगे। तो ये तीनों सपोर्ट इस तरह की होती हैं। अब इनको स्टैड प्रो में कैसे लगाना है वो मैं बता देता हूँ। लगेगी कहाँ पे, लगती है जॉइंट्स पे, यहाँ जॉइंट जो ब्लैक डॉट है नोट्स पे। तो ये लास्ट टॉपिक है, इसको ध्यान समझना, फिर ये आपको तीनों ट्राई करनी है। सबसे पहले मैं बता रहा हूँ कैसे फिक्स सपोर्ट लगाए। मैं इस वाले जॉइंट पे फिक्स सपोर्ट लगाऊंगा, इस वाले जॉइंट पे, और इसको भी लगाने के काफ़ी तरीके हैं, तो ध्यान से समझना, धीरे धीरे बता रहा हूँ, रिकॉर्डिंग को देख के दोबारा ट्राई कर लेना। पहले जिस पे सपोर्ट लगानी है उसको सिलेक्ट करो। तो नोट कर्सर से मैंने इस जॉइंट को सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप देखोगे, जूम कर लेता हूँ मैं, यहाँ पे यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है, इनके बारे में थोड़ा सा मैं बता देता हूँ, उसके बाद आगे चलेंगे। जैसे यहाँ ज्योमेट्री पे क्लिक करूंगा मैं तो, तो इसके बगल वाले जो सारे सेटिंग है ना वो ज्योमेट्री से रिलेटेड आ जाएगी। अगर मैं जनरल पे क्लिक करता हूँ तो जैसे ही जनरल पे क्लिक करूंगा तो यहाँ आपकी सेटिंग चेंज हो जाएगी। देखो जनरल पे क्लिक किया तो यहाँ पे क्या आ गया, जनरल से रिलेटेड। ज्योमेट्री पे क्लिक किया तो ज्योमेट्री से रिलेटेड, एनालिसिस पे क्लिक किया तो एनालिसिस से रिलेटेड आ गए। तो मैं जैसे यहाँ पे एक मिनट, ये विंडो आ गई है, तो यहाँ पे जनरल पे क्लिक करता हूँ तो देखो यहाँ पे एक सपोर्ट भी आ रहा है। ये सारी चीजें बताऊंगा मैं आपको, पर अभी सपोर्ट के बारे में, ठीक है। तो जनरल पे क्लिक करना है, फिर सपोर्ट पे। तो पहला स्टेप क्या है कि जहां पर सपोर्ट लगानी है उसको सिलेक्ट करो। सपोर्ट क्योंकि नोट पे ही लगती है तो नोट को सिलेक्ट करना है नोट कर्सर से। उसके बाद यहाँ पे जनरल में जाओ, जनरल पे क्लिक करोगे, जैसे सपोर्ट पे क्लिक करोगे तो सपोर्ट की प्रॉपर्टी आपको यहाँ शो होने लगेगी।
जो भी जिस पे भी क्लिक करोगे उसकी प्रॉपर्टी इधर आने लग जाती है। तो सपोर्ट पे जैसे ही मैंने क्लिक किया तो उसकी प्रॉपर्टी यहाँ पे आ गई। अब यहाँ पे पहले से एक दिखा रहा है no support, S one no support, ठीक है। ये नो सपोर्ट ऑप्शन जो है ये सपोर्ट को हटाने के लिए है। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ सबसे पहले क्रिएट करूँगा, क्रिएट पे क्लिक करूँगा, ठीक है। तो मैं करता हूँ क्लिक, यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक किया मैंने। अब यहाँ पे जो फर्स्ट टैब है फिक्स, पहले से फिक्स है। अब फिक्स में यहाँ क्या लिखा हुआ है ये बता देता हूँ मैं आपको, इसमें डाउट आ सकते हैं आपके। फिक्स वाला सिलेक्ट है। यहाँ पे मैंने बताया आपको जो थ्री डी स्ट्रक्चर होता है उसमें मैक्सिमम छह रिएक्शन डेवलप होती हैं। अगर सपोर्ट फिक्स है तो छह की छह रिएक्शन डेवलप होंगी। तो यहाँ पे दिखा रहा है कि तीन फोर्स जनरेट होंगे, तीन मोमेंट जनरेट होगी फिक्स सपोर्ट पे, यानी कि जब हम लोड लगा के एनालिसिस करेंगे तो इस जॉइंट पे छह रिएक्शन जनरेट होंगी, ठीक है। अब मैं यहाँ किस पे क्लिक करूंगा, ऐड बटन पे, ऐड पे। जैसे ही मैंने ऐड पे क्लिक किया तो जहां पर नो सपोर्ट लिखा हुआ था वहां पे एक और सपोर्ट आ गई, एस टू सपोर्ट टू। अब मैं इस पे क्लिक करूंगा, जैसे ही इस पे क्लिक करूंगा जो जॉइंट मैंने सेलेक्ट किया तो वो हट जाएगा अपने, तो उसको दोबारा सेलेक्ट कर लेना है। तो पहले सपोर्ट को सिलेक्ट किया फिर जॉइंट को। अब इस सपोर्ट को, इस सपोर्ट को यहाँ लगाना है। यहाँ लगाने के चार तरीके हैं, ये गिवन है। इन चारों को एक एक करके समझते हैं धीरे धीरे। जूम करूं, इसमें जूम करने की जरूरत है। पहला ऑप्शन है असाइन टू सिलेक्टेड नोड। चार ऑप्शन में से पहला ऑप्शन है असाइन टू सिलेक्टेड नोड्स और वो पहले से सिलेक्ट है। इसका मतलब है कि बस आपको असाइन पे क्लिक करना है और ये सपोर्ट यहाँ पे लग जाएगी। तो मैं असाइन पे क्लिक करता हूँ, यस नो पूछेगा, यस करता हूँ तो देखो फिक्स सपोर्ट लग गई, ठीक है। अब इस फिक्स सपोर्ट को हटाना है तो नो सपोर्ट पे क्लिक करा, इस नोड को सिलेक्ट किया और पहले ही ऑप्शन से असाइन कर दिया, हट गई। अब दोबारा से सपोर्ट पे जाते हैं, फिक्स सपोर्ट नोड को सिलेक्ट करते हैं। अब दूसरा ऑप्शन असाइन टू व्यू को सिलेक्ट किया। असाइन टू व्यू का मतलब है कि जो भी दिखाई दे रहा है उस सब पे सपोर्ट लग जाए। पहले ऑप्शन का मतलब था जो सिलेक्ट है उस पे सपोर्ट लगेगी केवल, जो रेड कलर की डॉट सिलेक्ट है असाइन बटन पे क्लिक करने पर केवल सपोर्ट उसी पे लगेगी। लेकिन अगर मैं दूसरा ऑप्शन यूज करता हूँ असाइन टू व्यू, अगर मैं असाइन बटन पे क्लिक करूंगा अब जितने भी नोड हैं इस बिल्डिंग में, जितने भी नोड है सब पे सपोर्ट लग जाएगी, भले ही वो सिलेक्ट हो या ना हो। देखो मैंने कोई भी नोड सिलेक्ट नहीं किया, केवल यहाँ ऑप्शन कौन सा सिलेक्ट किया, असाइन टू व्यू। अब मैं असाइन पे क्लिक करता हूँ, येस करता हूँ, तो जितने भी नोड है सब पे सपोर्ट लग गए, क्योंकि असाइन टू व्यू का मतलब है जो भी नोड दिखाई दे रहा है उस सब पे सपोर्ट लग जाए, भले ही वो सिलेक्ट हो या ना हो। अब मुझे हटानी है तो मुझे नो सपोर्ट सिलेक्ट करना होगा और असाइन टू व्यू ऑप्शन ही मुझे लेना होगा और असाइन और यस हट गई। तो दो ऑप्शन समझ गए, पहला ऑप्शन जब नोड को सिलेक्ट करेंगे, दूसरा ऑप्शन सारों पे लगानी है, तीसरा ऑप्शन तीसरा ऑप्शन है यूज कर्सर टू असाइन। इसके लिए क्या करना होगा आपको, सपोर्ट सेलेक्ट करी, तीसरा ऑप्शन सेलेक्ट किया और असाइन पे क्लिक किया। अब आपका कर्सर सपोर्ट के टाइप का बन जाएगा, जहां आप क्लिक करोगे जिस नोड पे वहां सपोर्ट लगेगी। इसका मतलब ये है, ठीक है। और नो सपोर्ट पे क्लिक करके फिर मैं जहां पे क्लिक करूंगा वहां पे हटेगी, क्योंकि हमारा कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट है, नो कर्सर, यूज कर्सर। अब है लास्ट ऑप्शन, इसको भी देख लेते हैं। लास्ट ऑप्शन कह रहा है असाइन टू एडिट लिस्ट। ये कह रहा है यहाँ पे नीचे नंबर डालने का कुछ दिया है, जिस नोड का नंबर डालोगे उस नोड पे सपोर्ट लग जाएगी। तो मैं पहले शिफ्ट एन से नोड नंबर ले लेता हूँ। मुझे सपोर्ट लगानी है केवल तेरह नंबर पे और सोलह नंबर पे सपोर्ट लगानी है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या टाइप करूंगा, तेरह स्पेस सोलह और असाइन कर दूंगा, केवल इन दोनों पे सपोर्ट लगेगी। देखो लग गई, ठीक है। तो ये था फिक्स सपोर्ट जिनको लगाने का चार तरीके। चार तरीके आपको लोड लगाने में भी काम आएंगे, पिन सपोर्ट को लगाने में भी काम आएंगे, रोलर सपोर्ट, बहुत सारे कामों में चार तरीके आपको यूज होंगे। आप किसी का कोई डाउट हो तो मेरे से पूछो।
सर जैसे कि हमने असाइन टू व्यू में क्लिक करके हमने सारे नोड पर सपोर्ट लगा दिया।
हाँ
फिर अगर हमको किसी एक को केवल यानी कि एक सपोर्ट को डिलीट करना है तो हम लोग तो हम ये वाला option use corner to assign check करके डिलीट।
बिल्कुल सही कहा तुमने। पहले मैंने असाइन टू व्यू करके सब पे सपोर्ट लगा दी और फिर मैंने यूज कर्सर किया असाइन, अब मैं जिस पे चाहे उस पे से हटा सकता हूँ नो सपोर्ट लगा के,
Okay sir.
है ना। किसी को भी कभी भी यूज कर सकते हो।
Okay.
और किसी का कोई डाउट? एक चीज मेरे दिमाग में आई है, मैं ही बता देता हूँ आपको। ये जो यहाँ पर ये जो जैसे ये जॉइंट है, यहाँ पे एक जॉइंट है, जॉइंट दिखाई नहीं दे रहे, पहले तो ये डाउट है कि जॉइंट दिखाई नहीं दे रहे। मैं शिफ्ट एन से नोड नंबर हटा देता हूँ। जॉइंट यहाँ पे जो ब्लैक कलर की डॉट होती है वो दिखाई नहीं दे रही, ठीक है, वो ऑटोमेटिक हाइड हो जाती है। अगर आपको देखनी है तो उसके लिए एक शॉर्टकट की है शिफ्ट प्लस के। देखो मैं शिफ्ट के प्रेस करता हूँ तो जॉइंट सारे दिखाई देने लगे। तो जॉइंट को विजिबल करना है तो शिफ्ट प्लस के, ठीक है, पहला डाउट। दूसरी चीज ये थी कि जो जॉइंट है इसको क्या माना जाएगा, इसको फिक्स माना जाएगा, पिन माना जाएगा, रोलर माना जाएगा, तो इसको फिक्स माना जाएगा, ठीक है। इसलिए यहाँ पे हमें कोई सपोर्ट लगाने की जरूरत नहीं होती है। तो मतलब लगा के दिखा रहा था आपको यहाँ पे इन सब पे, है ना। तो यहाँ सब पे किसी पे भी सपोर्ट की जरूरत नहीं होती।
केवल नीचे बेस पे हम लगाते हैं सपोर्ट, क्योंकि वहाँ पे फाउंडेशन ड्रॉ होती है। जब बिल्डिंग बनती है ना, तो बिल्डिंग बनने के दो हो गए, एक सुपर स्ट्रक्चर, एक सब स्ट्रक्चर। एक स्ट्रक्चर जो ग्राउंड के अंदर होता है इसे फाउंडेशन बोलते हैं, एक स्ट्रक्चर जो ग्राउंड के ऊपर होता है इसे स्ट्रक्चर बोलते हैं। तो इस स्टैड प्रो में अभी हम बात कर रहे हैं केवल ग्राउंड के अबव वाले स्ट्रक्चर की। नीचे वाले स्ट्रक्चर को हमने क्या मान लिया है, उसको मान लिया है फिक्स सपोर्ट। यहाँ फिक्स सपोर्ट नहीं, यहाँ पे जैसे कॉलम है तो यहाँ पे एक फाउंडेशन होती है इस तरीके की। फाउंडेशन भी काफ़ी तरह की होती हैं, sing isolated, combine, mat, pile, raft. तो अभी तो हम वो बना नहीं रहे हैं, उसके लिए एक अलग सॉफ्टवेयर है स्टैड फाउंडेशन, या इसमें भी बना सकते हैं। तो उसको हम बना नहीं रहे हैं, तो उसको अभी हम फिक्स मान के चल रहे हैं, ठीक है। तो कंसल्टेंसी में भी ऐसे ही काम होता है, सबसे पहले ये स्ट्रक्चर बनाते हो, फाउंडेशन अलग से बनाते हो, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ पिन सपोर्ट की, ठीक है। अब मैं इस फिक्स सपोर्ट को यहाँ से हटा देता हूँ। मैंने ये सारे नोट सेलेक्ट किए, नीचे वाले ये सारे नोट सेलेक्ट कर लेता हूँ नोट कर्सर से ये, और यहाँ पे नो सपोर्ट असाइन कर देता हूँ, ठीक है, हट गया। अब दोबारा से क्रिएट पे जाओगे, इसी के फिक्स के बगल में पिन। अब पिन पे जैसे क्लिक करोगे तो आप देखो यहाँ पे देखो ध्यान से, जैसे पिन पे क्लिक किया तो F X, F Y, F Z है उन सब पे तो टिक है, लेकिन M X, M Y, M Z पे टिक नहीं है, क्योंकि पिन सपोर्ट में मूवमेंट जीरो होती है। आपने स्ट्रक्चर में और मैकेनिक्स में पढ़ा होगा, जो गेट है, डोर है, क्योंकि वो मूव हो रहा है इजीली तो मूवमेंट जनरेट होगी नहीं उसमें, इसलिए मूवमेंट यहाँ पे टिक नहीं लगा हुआ है, केवल फोर्स जनरेट होगा। तो पिन पे क्लिक किया और ऐड कर दिया। अब ये आ गई हमारे पास सपोर्ट नंबर थ्री, पिन सपोर्ट। अब मैंने वही सेम वही प्रोसीजर है, मैंने सेलेक्ट किया और इसको असाइन कर दिया, ये आपकी पिन सपोर्ट लग गई, ठीक है। अब नेक्स्ट और लास्ट सपोर्ट है रोलर सपोर्ट। रोलर सपोर्ट में थोड़ा सा चीज़ समझनी है आपको। स्टैड प्रो में रोलर सपोर्ट नहीं दी हुई है, पिन सपोर्ट डायरेक्ट दी हुई है और क्या कहते हैं फिक्स सपोर्ट डायरेक्ट दी हुई है, पर रोलर सपोर्ट नहीं दी हुई है। रोलर सपोर्ट हमें बनानी पड़ती है, तो उसके लिए थोड़ा सा समझो आप। ये एक बीम है, ये एक बीम का जॉइंट है, इस बीम पे रोलर सपोर्ट लगी हुई है।
इसको तरह हम बुक में इस तरह से देखते हैं आइकन, रोलर सपोर्ट। ये डायरेक्शन है एक्स, ये डायरेक्शन है वाई और ये डायरेक्शन है जेड। क्योंकि रोलर सपोर्ट है तो इस पे मूवमेंट तो जनरेट होगी नहीं, ठीक है। और क्योंकि इसमें जो रिएक्शन जनरेट होगी, क्योंकि ये बीम ऊपर तो जा नहीं सकता, क्योंकि यहाँ इससे ज्वाइन है तो ऊपर तो जा नहीं सकता, इसलिए इसमें रिएक्शन जनरेट होगी एफ वाई, और एफ एक्स जो होगी वो जनरेट नहीं होगी, वो जीरो होगी। एफ एक्स क्या होगी, जीरो। क्यों होगी जीरो? क्योंकि ये इस डायरेक्शन में मूव हो सकता है, रोलर लगे हुए हैं इसमें, है ना, स्लाइडिंग गेट की तरह। तो हमें कस्टमाइज बनानी होगी जिसमें हमें एफ एक्स जीरो करना होगा, एफ वाई रहने देना है। तो हम स्टैड प्रो में बनाते हैं रोलर सपोर्ट। पहले मैं इनको हटा देता हूँ पिन सपोर्ट को, रोलर सपोर्ट लगाता हूँ, किसी एक पे लगा देता हूँ। तो यहाँ क्रिएट करना है और यहाँ पे तीसरा टैब है फिक्स बट, ठीक है। फिक्स बट में देखो सारी छः की छः रिएक्शन गिवन है, ये रही। तो मैंने क्या कहा कि केवल कौन सी जनरेट होगी उसमें, एफ वाई। इसमें लिखा है रिलीज, मैं जिस पर क्लिक करूंगा ना वो रिलीज हो जाएगी। तो मेरे को सब पे क्लिक करना है केवल एफ वाई को छोड़ के, यानी कि सारी रिएक्शन जीरो होंगी केवल एफ वाई को छोड़ के। तो मैं ऐड कर अभी इन, इन ये जो सामने इसके दिया हुआ है वैल्यू, ये मैं बताऊंगा अभी इनका क्या हुआ है, बहुत एडवांस चीज़ है ये, अभी बताऊंगा थोड़ी देर में। पहले इनको रहने दो अभी। पहले यहाँ पे देखो कि रोलर बनाने के लिए आपको एफ वाई को रहने देना है, सब पे क्लिक करना है। ऐड, ये सपोर्ट फोर आ गई है, मैं यहाँ पे इसको लगाता हूँ तो ग्रीन कलर का इसका इस तरीके से आएगा। ये ये है आपकी रोलर सपोर्ट, स्टैड प्रो में इस तरह से दिखाई देगी। अब मैं बता देता हूँ, थोड़ा सा आइडिया बताऊंगा, अभी उसको यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है, कि जो रोलर सपोर्ट के आगे जो वैल्यू गिवन है, कभी-कभी हमारे स्टील के या ट्रस या ट्रांसमिशन टावर इस टाइप के कुछ एडवांस स्ट्रक्चर होते हैं जहाँ पे हमें क्या लगाना होता है, स्प्रिंग लगानी होती है। तो मान लो यही नोड है, अगर मुझे यहाँ पे स्प्रिंग लगानी है तो स्प्रिंग क्या हो गई, एक ऐसी सपोर्ट जहाँ पे फ्लेक्स वो है आपका फ्लेक्सिबिलिटी है, है ना। तो इस स्प्रिंग की जितनी फ्लेक्सिबिलिटी होगी वो यहाँ पे डालनी होगी, क्योंकि ये डायरेक्शन कौन सी है आपकी, एफ एक्स। तो एफ एक्स में स्प्रिंग लग रही है तो एफ एक्स की जगह पे यहाँ पे मैं वैल्यू डाल दूंगा स्प्रिंग की स्टिफनेस, ठीक है। तो ये एडवांस स्ट्रक्चर में काम आता है, अभी नहीं आएगा, जब काम आएगा जब हम इसको डिटेल में बता दूंगा। तो आप बताओ इस सपोर्ट सिस्टम में कोई डाउट किसी का?
No sir.
ठीक है, तो देखो ये जो आपको क्या क्या आपको एक तो ये टूल यूज करके इसका हर एक चीज़, ग्लोबल डायरेक्शंस, स्पेसिंग, ये वाली स्पेसिंग, रीनंबर, लिंक, ओपन और ये सारी चीज़ यूज़ करके वो करनी है, ठीक है, घर में प्रैक्टिस करनी है। एक आपको सपोर्ट सिस्टम, सारी सपोर्ट लगा लगा के देखनी है और ये सारे ऑप्शन यूज़ करने हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, क्योंकि कंटिन्यू क्लास होती रहती है, बीच में कुछ रुकना नहीं होता तो बहुत ज़्यादा हो जाता है एक डेढ़ घंटे में, है ना। कल को हम बात करेंगे कि एक सिंपल सपोर्टेड बीम कैसे बनाए, यानी कि कल, कल वाली क्लास थोड़ी और इंपॉर्टेंट होगी, कुछ सिविल जैसी क्लास। कल वाली क्लास में हम डिस्कस करेंगे कुछ इस तरीके का कि एक बीम है, सिंपल सपोर्टेड बीम में एक तरफ सपोर्ट है पिन, एक सब तरफ सपोर्ट है रोलर, और उस पर लोड भी लगा हुआ है। अब इस लोड को कैसे एनालाइज करें, ठीक है। पाँच मीटर का बीम है, जो आपने प्रॉब्लम्स देखी होंगी ना, जो आप मैनुअली सॉल्व करते हो, तो मैनुअली भी करेंगे और उसको स्टैट से भी करेंगे, वो रिजल्ट मैच करके देखेंगे क्या रिजल्ट में क्या आता है, ठीक है। तो आज की क्लास के लिए इतना ही, ठीक है। आपको पहले मैंने बता रखा है कि ढाई से चार, साढ़े चार इसलिए टाइम रखा है कि कुछ कुछ टॉपिक्स थोड़े लेंदी हो जाते हैं, लेकिन जब तक कुछ टॉपिक लेंदी नहीं होते तो हम थोड़ा जल्दी भी छोड़ सकते हैं। तो मैं अटेंडेंस डाउनलोड कर लेता हूँ, पहले इस रिकॉर्डिंग को बंद कर देता हूँ, ये थोड़ी देर में आपको मिल जाएगी।